नमस्कार। कक्षा तीसरी की व्याकरण भारती की पुस्तक का पाठ दो, वर्ण और वर्णमाला हमने पिछली वीडियो में पढ़ा, उसे उसे समझा। आज हम पाठ से संबंधित अभ्यास कार्य करेंगे। इसके अंतर्गत पहला प्रश्न है, वर्णमाला क्रम में लिखे शब्दों के समूह के आगे सही लगाओ। वर्णमाला क्रम के आगे हमें इसमें से शब्द चुनने हैं। देखिए, ये शब्दों का एक समूह बना हुआ है और इस समूह में हमने ये देखना है, हमें ये देखना है कि आ, क्या ये शब्द वर्णमाला क्रम के अनुसार लगे हुए हैं या नहीं। जो जिस पंक्ति में शब्द वर्णमाला क्रम के अनुसार लगे हुए होंगे उसके आगे हमें सही का निशान लगाना है। तो चलिए देखते हैं। पहली पंक्ति है पतंग, फल, बतख, भालू, मछली। इसका पहला शब्द पढ़ते हैं, शब्दों का पहला वर्ण पढ़ते हैं प, फ, ब, भ, म, यानी कि यह वर्णमाला क्रम के अनुसार बिल्कुल सही है। तो इसके आगे सही का चिन्ह लगाएँगे। अगली पंक्ति पढ़ते हैं आम, इमरती, ऐनक, अचार और औरत। इसको इन, आ, इस पंक्ति के सभी शब्दों का पहला अक्षर पढ़ते हैं अ, ई, ए, अ, ओ, अर्थात यह पंक्ति वर्णमाला क्रम के अनुसार सही नहीं है। तो इसके आगे हम गलत का निशान लगाएँगे। अगली पंक्ति पढ़ते हैं चम्मच, छाता, झाड़ू, जवाब, डमरू। तो इस इन सभी के शब्दों का पहला अक्षर देखते हैं एक बार फिर से, च, छ, झ, ज और ड। तो यह वर्णमाला क्रम के अनुसार हम देखते हैं कि पंक्ति सही नहीं है, तो इसमें हम गलत का निशान लगाएँगे। अगली पंक्ति पढ़ते हैं ताला, थकना, दावत, धागा, नाचना। इसका इन सभी शब्दों का पहला अक्षर देखते हैं ता, थ, दा, धा, न। तो इन सभी शब्दों को देखकर लगता है हमें यह पता चलता है कि यह वर्णमाला के अनुसार क्रम में सही लिखे हुए हैं। तो इसके आगे हम सही का चिन्ह लगाएँगे। अगली पंक्ति है रात, लटकना, वन, शक्कर, शट। इन सभी शब्दों का पहला अक्षर देखते हैं रा, ल, व, श, श। तो इसके अनुसार इन सभी शब्दों को हमने देखा तो ये वर्णमाला क्रम के अनुसार यह पंक्ति सही है, तो इसके आगे सही का चिन्ह लगाएँगे। प्रश्न नंबर दो, प्रश्न नंबर दो है दिए गए वर्णों के प्रयोग से बनने वाले दो दो शब्द लिखो।
इसमें कुछ वर्ण दिए हुए हैं, जैसे अ, ओ, अंग, आ। इन वर्णों से हमें दो दो शब्द बनाने हैं। मैंने बनाया अनार, अवसर। अ से बनाया और औरत। अंक अंग से बनाया अंक, अंगूर। आ से बनाया ऑफ़िस, ऑर्डर। आप यहाँ पर कुछ नए शब्द भी लिख सकते हैं। तो ये था प्रश्न नंबर दो। अब देखते हैं प्रश्न नंबर तीन। प्रश्न नंबर तीन है, इनसे बनने वाले दो दो शब्द लिखो। यहाँ पर कुछ और वर्ण दिए हुए हैं, जैसे ड, ढ, ज और फ। इन वर्णों से बनने वाले शब्द हमें लिखने हैं। तो जैसे मैंने लिखा जड़, सड़क, ढ से लिखा ढक्कन, बढ़ना, ज से लिखा मज़ाक, ज़मीन और फ से लिखा साफ़, कॉफ़ी। इसी प्रकार से आप अन्य नए शब्द भी यहाँ पर लिख सकते हैं इन वर्णों से बनने वाले शब्द। अब है प्रश्न नंबर चार। प्रश्न नंबर चार है, दिए गए संयुक्त व्यंजन किन से मिलकर बने हैं? लिखो। संयुक्त व्यंजन है क्ष, त्र, ज और श। हमें ये बताना है कि ये संयुक्त व्यंजन किन से बनकर किन से मिलकर बने हुए हैं। जैसे क्ष बना है, क और श से मिलकर क्ष बना, त और र से त्र, ज और य से ज और श जम र श। इस प्रकार से संयुक्त व्यंजनों का निर्माण हुआ है। हमारा अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर पाँच। प्रश्न नंबर पाँच में लिखा है कि इन्हें जोड़कर शब्द बनाओ, यानी कुछ नीचे कुछ वर्ण दिए हुए हैं जिनको अलग अलग कर कर लिखा हुआ है। हमें इन शब्दों को एक शब्द में लिखना है इन वर्णों को शब्द में लिखना है। जैसे क जम र जम म, ये शब्द बना कर्म। द जम र जम म, शब्द बना धर्म। इसी प्रकार है ड जम र जम म तो शब्द बना ड्रम। अगला है ट जमा र जमा क तो ये शब्द बना ट्रक। प जमा र जमा थ जमा म शब्द बनेगा प्रथम। प जमा र जमा श जमा न शब्द बना प्रश्न। तो इस प्रकार से हमने अलग अलग किए हुए वर्णों को जोड़ करके एक शब्द बनाया है। आप भी इस प्रकार से शब्दों को जोड़कर लिख सकते हैं, वर्णों को जोड़ करके शब्द शब्दों में लिख सकते हैं।
अगला प्रश्न है, चित्रों के नाम लिखो और उनमें आए संयुक्त अक्षर के नीचे रेखा खींचो। यहाँ पर ये चित्र बने हुए हैं, आपने इनके नीचे इनके नाम लिखने हैं और जो संयुक्त अक्षर होगा उसके नीचे लाइन खींचनी है। तो बच्चों, यह पाठ दो वर्ण और वर्णमाला यहीं समाप्त होता है। अगले पाठ के साथ फिर अगली वीडियो में मिलूँगी। तब तक के लिए धन्यवाद।